नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News पर 24 नवंबर सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के लिए राज्य में प्रचार की प्रक्रिया समाप्त हो गई है। राज्य में एक चरण में 25 नवंबर को मतदान होगा, वहीं 3 दिसंबर को मतगणना की जाएगी। गुरुवार शाम 6 बजे के बाद कोई भी उम्मीदवार या राजनीतिक दल प्रचार के लिए जुलूस या सभाएं नहीं कर पाएंगे। इसके बाद अब उम्मीदवार घर घर जाकर ही प्रचार करेंगे। शाम 6 बजे के बाद प्रत्याशी और उनके समर्थक अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में डोर टू डोर प्रचार करने की रणनीति बनाने में जुटे रहे। वहीं दूसरी तरफ विधानसभा आम चुनाव में महिलाओं, दिव्यांग और युवा मतदाताओं को जागरूक करने के लिए चुनाव आयोग की अनोखी पहल पर तीन हजार तीन सौ तिरासी विशेष मतदान केंद्र बनाए गए हैं। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्रों में महिला कार्मिक मतदान केंद्र, दिव्यांग कार्मिक मतदान केंद्र और युवा कार्मिक प्रबंधित मतदान केंद्र बनाए गए हैं। पूरे प्रदेश में ऐसे तीन हजार तीन सौ तिरासी विशेष मतदान केंद्र बनाए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मथुरा के कण कण में कृष्ण समाये हुए हैं। यहाँ वही आते हैं जिन्हें कृष्ण और श्री जी बुलाते हैं। यह तो श्यामा श्याम का धाम है। ब्रिज की रज पूजनीय है, इसमें राधा रानी रमी है। विश्व की यात्रा का जितना लाभ होता है उतना अकेले ब्रिज की यात्रा करने से मिल जाता है। मुझे माँ गंगा ने बुलाया और 2014 से आपके बीच आकर बस गया। ये बातें गुरुवार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मथुरा में कही। वह इस समय ब्रज ब्रज उत्सव कार्यक्रम को संबोधित कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि अगर वर्ल्ड कप का फाइनल कोलकाता में होता तो टीम इंडिया जीत जाती। भारतीय क्रिकेट टीम ने विश्व कप में सभी मैच जीते सिवाय एक मैच के जिसमें पापी मौजूद थे। ममता यही नहीं रुकी, उन्होंने टीम इंडिया की जर्सी को लेकर भी भाजपा पर निशाना साधा। ममता बोली, भगवा त्यागियों का रंग है लेकिन तुम तो भोगी हो। ममता ने गुरुवार को कोलकाता के नेताजी इंडोर स्टेडियम में पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच कहा कि देश की क्रिकेट टीम का भगवाकरण करने की कोशिश की जा रही है। ममता ने दावा किया कि टीम इंडिया के खिलाड़ियों ने भगवा जर्सी का विरोध किया, तभी उन्होंने मैच में भगवा नहीं बल्कि नीली जर्सी पहनी थी। भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां इस बार राजस्थान में बिना सीएम फेस के मैदान में हैं। सीएम ashok gehlot के नेतृत्व में कांग्रेस चुनाव मैदान में है और गहलोत पांच साल के सरकार के काम व गारंटियों के दम पर लोगों से वोट मांग रहे हैं। उधर भाजपा की बात की जाए तो यहां भी इस बार सीएम का कोई फेस नहीं है। इसे लेकर कांग्रेस बार-बार सवाल भी उठाती रही है, मगर पार्टी इस बार पीएम नरेंद्र मोदी और कमल निशान के निशान पर वोट मांग रही है। पीएम मोदी ने जिस तरह से राजस्थान में ताबड़तोड़ सभा और रोड शो किए हैं, उससे भी साफ हो गया है कि इस बार उनका फेस ही आगे रखकर चुनाव लड़ा जा रहा है।
क्रिकेटर एस श्रीसंत और दो अन्य लोगों पर केरल पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। इनके खिलाफ नॉर्थ केरल डिस्ट्रिक्ट से एक शख्स ने अठारह लाख सत्तर हजार रुपए की धोखाधड़ी करने का आरोप लगाया है। शिकायतकर्ता सरीश गोपालन के मुताबिक श्रीसंत, राजीव कुमार और वेंकटेश कीनी ने कर्नाटक के कोल्लूर में स्पोर्ट्स एकेडमी बनाने के नाम पर 25 अप्रैल 2019 के बाद से कई मौकों पर उससे ये पैसा लिया था। उसने कहा कि उसे एकेडमी में पार्टनर बनने का ऑफर दिया गया था, इसलिए उसने पैसा इन्वेस्ट किया। श्रीसंत और अन्य दोनों आरोपियों पर केस दर्ज हुआ है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje ने कहा कि कांग्रेस का घोषणा पत्र हाथी के दांत खाने और दिखाने के और जैसा है। पिछले चुनाव के वादे पूरे नहीं हुए और फिर ये नए वादे लेकर आ गए हैं। वे डग से भाजपा प्रत्याशी कालूराम मेघवाल के पक्ष में आयोजित चुनावी सभा में बोल रही थी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने चार लाख सरकारी नौकरियां देने का वादा किया है। जब पद ही ढाई लाख खाली हैं तो कहां से देंगे चार लाख नौकरी। गहलोत कह रहे हैं कि उन्होंने तीन लाख युवाओं को नौकरी दी है। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा से जुड़े कैश फॉर क्वेरी केस के बाद लोकसभा सचिवालय ने सांसदों को संसद की लॉगिन पासवर्ड शेयर न करने का निर्देश दिया है। साथ ही सांसदों से कहा कि पार्लियामेंट के अंदर जो भी सवाल पूछे जाने हैं उन्हें बाहर किसी से न बताएं। सचिवालय ने यह निर्देश 10 नवंबर को जारी किया था। गुरुवार यानी 23 नवंबर को भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने लेटर का स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। दरअसल टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा पर संसद की आईडी और पासवर्ड बिजनेसमैन हीरानंदानी को देने का आरोप लगा था। इसके बाद जांच के लिए एथिक्स कमेटी का गठन किया गया। कमेटी ने 10 नवंबर को अपनी रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को भेजकर लोकसभा सदस्यता खत्म करने की बात कही थी। सीकर स्थित खाटू श्यामजी मंदिर में तीन दिन श्रद्धालुओं से जबरदस्त भीड़ रहेगी। इसे देखते हुए रेलवे ने श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए जयपुर से नारनौल और रींगस से रेवाड़ी के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय किया है। ये ट्रेन सीकर चूरू जिले के कई स्टेशनों पर स्टॉपेज देगी। उत्तर पश्चिम रेलवे से जारी शेड्यूल के मुताबिक गाड़ी जयपुर से नारनौल के बीच 24, 25 और 27 नवंबर को ट्रेन का संचालन जयपुर से सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर किया जाएगा, जो दोपहर दो बजकर पाँच मिनट पर नारनौल पहुंचेगी। इसी प्रकार गाड़ी संख्या शून्य नौ छह तीन चार नारनौल से इन तारीखों पर दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर जयपुर के लिए रवाना होगी और शाम छह बजकर तीस मिनट पर जयपुर पहुंचेगी। यह ट्रेन इस दौरान ढेहर का बालाजी, निंदड़, बैनाड़, चोमू सामोद, गोविंदगढ़, मलिकपुर, रिंगस, श्रीमाधोपुर, कावंट, नीमका थाना, मावंडा, डाबला और निजामपुर स्टेशनों पर ठहराव करेगी।
राजस्थान के टोंक जिले स्थित राजमहल कस्बे में अरावली पर्वतमाला की श्रृंखला स्थित राजराजेश्वरी वन माता मंदिर में चार वर्ष बाद हो रही नवीन मूर्ति स्थापना के तीन दिवसीय कार्यक्रम की शुरुआत गुरुवार को कलश यात्रा व ध्वजा चढ़ाकर की गई। सर्व समाज की महिलाओं की ओर से निकाली गई कलश यात्रा की शुरुआत बनास नदी घाट पर मंत्रोच्चार व माता के जयकारों के साथ की गई। बैंड बाजे की धुनों पर थिरकते हुए निकाली कलश यात्रा में सभी समुदाय के लगभग तीन सौ इक्यावन महिलाओं के साथ नौ कन्याओं ने कलशों में जल भरकर भाग लिया, जो मुख्य बाजार छतरी चौराहे होते हुए वन माता मंदिर परिसर में आरती के साथ समाप्त हुई। संपूर्ण राजमहल कस्बा माता के जयकारों से गुंजायमान हो उठा। धौलपुर जिला निर्वाचन अधिकारी अनिल कुमार अग्रवाल के दिशा निर्देश में चलाए जा रहे मतदाता जागरूकता अभियान के अंतर्गत अभिभाषक संघ धौलपुर द्वारा लोगों को पीली चिट्ठी का वितरण किया गया। निजी स्कूल की ओर से जारी की गई पीली चिट्ठी को अभिभाषक संघ के युवा अधिवक्ताओं द्वारा न्यायालय परिसर में बांटा गया। इस मौके पर वरिष्ठ अधिवक्ता रघुनाथ प्रसाद शर्मा ने कहा कि सशक्त लोकतंत्र के निर्माण में प्रत्येक वोट महत्वपूर्ण है, इसलिए 25 नवंबर को सभी मतदाताओं को अपने मत का उपयोग राष्ट्रहित में एक अच्छी सरकार बनाने के लिए करना चाहिए। इस मौके पर विजय बहादुर सिंह ने कहा कि युवा वर्ग अधिक से अधिक अपने मत का प्रयोग करे और एक अच्छी सरकार का निर्माण करे। राजस्थान विधानसभा चुनाव में पोलिंग बूथों पर सुरक्षा को लेकर जयपुर कमिश्नरेट पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। जयपुर कमिश्नरेट के 5,500 जवान इस ड्यूटी में शामिल होंगे। वहीं पैरामिलिट्री फोर्स के 28 कंपनी संवेदनशील बूथों पर तैनात मिलेगी। जानकारी के अनुसार जिला प्रशासन, पुलिस और निर्वाचन विभाग की टीम के सर्वे के बाद जयपुर में कुल 410 मतदान केंद्रों को संवेदनशील माना गया है। इन संवेदनशील मतदान केंद्रों पर सुबह से ही paramilitary force, central armed police force तैनात रहेगी। सुरक्षा के लिहाज से केंद्रीय सुरक्षा बल के कमांडेंट सुरक्षा की मॉनिटरिंग करेंगे। दौसा उपखंड के ग्राम पंचायत की प्यारी वास तलाई व रामथला तलाई में बारिश के दिनों में पानी की अच्छी आवक होती है। हर साल दोनों तलाइयों में किसान सिंघाड़े की फसल लगाकर अच्छा मुनाफा कमाते हैं। किसानों ने बताया कि फसल बुआई में करीब एक लाख की लागत आती है। यूपी से पौध लाकर अगस्त माह में बुआई की गई। अक्टूबर माह में उत्पादन शुरू हो जाता है, जो दिसंबर माह तक चलता है। प्रतिदिन एक से डेढ़ क्विंटल सिंघाड़े की बिक्री हो जाती है। दो माह में किसान हर साल लागत निकालने के बाद करीब एक से डेढ़ लाख का मुनाफा कमा लेते हैं। जालोर जिला एवं सेशन न्यायाधीश जालोर ने मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी के सरकारी वाहन को जब्त कर न्यायालय परिसर में रखने के आदेश दिए हैं, जिसके बाद सीएमएचओ की बुलेरो को जब्त कर जिला न्यायालय परिसर में रखा गया है। न्यायालय की ओर से डिक्रीदारों की बकाया राशि भुगतान करने के आदेश के बाद भी नियत समय पर भुगतान नहीं करने पर सीएमएचओ के खिलाफ यह कार्रवाई की गई है। प्रार्थीगण मोहनलाल, सोमाराम और प्रभा राम की ओर से जिला न्यायालय जालोर में औद्योगिक विवाद अधिकरण और श्रम न्यायालय जोधपुर के श्रम विविध प्रकरण में 17 अक्टूबर के आदेश की पालना में अप्रार्थी गण के विरुद्ध कुर्की वारंट जारी करने का आदेश दिया गया। 15 सितंबर 2023 को सीएमएचओ डॉक्टर रमाशंकर भारती ने न्यायालय से डिक्री में पारित राशि के भुगतान के लिए एक माह का समय मांगा। बूंदी विधानसभा आम चुनाव 2023 के तहत मतदान दिवस पर बूथों पर वेबकास्टिंग के जरिए नजर रखी जाएगी। वेबकास्टिंग के लिए जिला कलेक्ट्रेट परिसर में नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है। वेबकास्टिंग के लिए की गई व्यवस्था का गुरुवार को हिंडोली विधानसभा क्षेत्र के सामान्य पर्यवेक्षक हरीश नैयर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी ने जायजा लिया। सामान्य पर्यवेक्षक ने निर्देश दिए कि निगरानी के दौरान सभी तरह की सूचनाएं निर्धारित प्रपत्रों में सावधानी के साथ पूर्ति की जावे। उन्होंने वेबकास्टिंग व्यवस्था का अवलोकन कर आवश्यक जानकारी भी ली। जयपुर के कुकर स्थित double tree by Hilton Amer का एनुअल केक मिक्सिंग समारोह में लोगों ने बड़े उत्साह के साथ हिस्सा लिया। एग्जीक्यूटिव शेफ गौरव मिश्रा के नेतृत्व में यह कार्यक्रम होटल के गार्डन बार में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में जयपुर के नामी फूड इन्फ्लुएंसर सोशलाइट मौजूद रहे। केक मिश्रण के लिए किशमिश, red cherry, orange peel, tutti frutti, black currant, खजूर, अंजीर, सूखे एप्रिकॉट्स और प्रून जैसे ड्राई फ्रूट को डीटीबीएच लेटर कंटेनर्स में नट्स और स्वादिष्ट मसालों के साथ डाला गया। मेहमानों ने बड़े उत्साह और उमंग के साथ मिक्सिंग समारोह में हिस्सा लिया। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News.